कि भग्वान विश्णू के पिता जी का कि नाम ग्याद करने के लिए उन्होंने करवत का मंफन करा एक्पाहाड का ब्रहुन मंफन किया और उसमें से शिवलिंग प्रगट हुआ यह दुनिया का सबसे पहला शिवलिंग था जब भगवान ब्रह्मा और भगवन विश्नु ने प्रगट किया था सबसे पहला शिविलिंग प्रगट हो गया पर ब्रह्मा जी के मन में ये भाव प्रगट नहीं हुआ कि इस शिविलिंग का चरण का है अब कि चरण और सीश को ढूंडने की दोनों के भीतर बाव जगरित होगे भगवान विष्णु भगवान संकर का ना सीश देखना चाते थे ना भगवान संकर का चरण देखना चाते थे क्योंकि भगवान विश्णू को मालूम था कि देव अधित्यों महादेव की करूना ही बहुत है तो चरण और चीज़ देखने की जरुवत ही क्या पड़ेगी उसके करपा ही बहुत है और ब्रह्मा जी के मन में विश्वास जगरीत नहीं हुआ और ब्रह्मा जी ने विचार कर लिया कि मुझे कुछ भी करके ब्रह्मा जी ने विचार करा कि भगवान शंकर का सीष कहां है चरण कहा है जरा मैं पता तो करूँ और ब्रह्मा देव के मन में यह भाव जगरेत हुआ और ब्रह्मा जी ने भगवान विश्णु से कहा कि मैं भगवान का सीष देखने जाओं कि चरण देखने जाओं आप जो कहेंगे मैं स्विकार करूंगा आप जो बोलेंगे मैं उसको स्विकार करूंगा आप कहें तुम्हें सीष का दर्शन कर लेता हूं आप कहें तुम्हें चरण का दर्शन कर लेता हूं आप जो बोलेंगे मैं स्विकार कर लेंगे भगवान विश्णु ने कहा ही काम करो ब्रह्म देव अगर तुम शिवजी को जानना ही चाते हो तो भगवान संकर का सीष का दर्शन तुम कर लो मैं चरण का दर्शन कर लेता हूँ यह हमने पहले भी शुमाहपुराण में बर्णन किया पहले भी इसका थामे अपन ने इसका इसमर्ण किया और ब्रह्मा जी भगवान शंकर का सीश देखने के लिए चले जब ब्रह्मा जी भगवान शिव का सीश देखने के लिए चले तो इतने उपर पहुशतेगा इतने उपर पहुशतेगा इतने उपर पहुशतेगा कि ढूंडते ढूंडते जब ठक गई तब केत्की के पुष्प को उन्हें तोड़ लिया और उस केत्की के फूल से कहा कि तू चल कर पहे देना कि ब्रह्मा जी को भगवान शंकर का सीश मिले केत्की के फूल ने मन्हें विचार करया कि मैं क्यों जुड़ वनूं तो कहा मैं तुझे सुगंदित बना कर रखूंगा थोड़ा सा एक चुटकी मात्र का भी जब भीतर लोब उत्पन होता है तब जीव नश्ट हो जाता और वो केत्की के फूल के भीतर ये बात तरगट हो अब केत्की के फूल ने कहा कि मेरी बात को अगर भगवान विश्णु नहीं माना तो जवाद को देगा तो कर देना कि भंगवान ब्रमा जी को भगवान शंकर का स्वीष मिल गया तो गाय कती है में क्यों जूड़ बोलने का लाप क्या होगा फाइदा क्या होगा तो कहा घर में सबसे पहली रोटी जो बने